आज जो भाई लोग और जो बहने पहली बार आएं हैं प्रभु येशु में हम उन सब का स्वागत करते हैं यहां हर संडे इविनिंग को इस तरह से हिंदी में सत्संग होता है दुनिया भर के कामों के लिए हम हफते में 6 दिन निकाल देते हैं सात्मा दिन हाथ पे हाथ रखके बेस्ट करने के बदले यदि सात्मे दिन आप में से हर कोई घंटा डेड़ घंटा यात्रा को और जोड़कर घंटा दो घंटा यदि निकाल लिया करें तो मैं याद दिलाना चाहता हूँ कि आपको आपके जीवन में अनिगर बहुत अधिक मिलेगा मैं इसके पहले भी कई बार बता चुका हूँ स्कूल से मैं शहर में रहा था, शहर में पढ़ता था लेकिन स्कूल हम पैदल जाते थे, घर से लगबक तीन साड़े तीन किलो मित्र दूर था सुबह तो जैसे तैसे चले जाते थे, लेकिन मद्यप्रदेश की गर्मी जो लोग पहली बार मुझे देख रहे हैं, मैं उनको याद दिलाना चाहता हूँ की मद्यप्रदेश में जो चंबल इलाका है, डाकों के लिए प्रसिद मेरी पढ़ाई लिखाई नौकरी सब उस इलाके की है, इस साल गर्मी के दिन, गर्मी के दिनों में 51 डिग्री से इंटीग्रेड वहाँ पे टेंपरेचर पहुचा था, तो स्कूल से जो पैदल आते थ तो कम से कम दो-तीन प्याऊं में रुक कर पानी पी-पी के आते थे, उस समें चाता वगरा कहां होता था, एक प्याऊं के सामने पर्मेनेंटली उन्हें ने जो लिख रखा था, वो मैं कभी नहीं भूल सकता, जो इसके पहले भी वो श्लोक या वो कविता मैं आपको सुना चुका हूं, जब तक है जिन्दगी, फुरसत न मिलेगे काम से, दो बातों को भूल मत, एक इश्वर को, दो कि हम सब को यह संसार छोड़ कर जाना पड़ेगा, इसलिए मेरे प्रीय भाईयों और बेहनों, हफते में छे दिन, अपन सब कढ़िन पर इश्रम करते हैं, आज इस सभा में जितने लोग बैठे हैं, इसमें से जादातर लोग, अपने घर बार, अपने भाई बहनों, अपने परिवार के लोगों को छोड़ कर, दो ड़ाई, हजार, तीन हजार किलो मित्र दूर आकर रहते हैं, यहां का खाना, आपके खाने से बिलकुल अलग होगा मौसम बिलकुल अलग है, यहां पानी बरसना चालू होता है, तो बंदी नहीं होता है, भाषा अलग है, सब कुछ अलग है, इतने दूर जाकर जब इस तरह से कठिन मेहनत करते हैं, तब मैं सभी भाई और बहनों को याद दिलाना चाहता हूँ, दो बातों को भूल मत, जिन्दगी इतनी बड़ी है, लेकिन इसके बावजूद, जब तक है जिन्दगी, फुरसत न मिलेगी काम से, और इसलिए हम को थोड़ा सा समय निकाल कर, प्रभू की बातों पर ध्यान देना चाहिए, और चुकि यहां हर संडे इवनिंग को इस तरह से सत्संग होता ही है, और चुकि यहां काफी ऐसी मंडली है, जो आने वाले हर व्यक्ति का स्वागत करती है, आपके आत्मिक जीवन के बारे में जो मंडली दिल्चस्पी लेती है, इस सभा में आना जाना ना भूले अपने दोस्तों को भी लाएं, मैंने कुछ देर पहले प्रभू ईशु के बारे में बूला था, प्रभू ईशु को अपन उत्तर में ईशा या ईशा मसी भी बूलते हैं, एक ही व्यक्ति के अलग-अलग इलाकों में अलग-अलग नाम है, देठिन भारत में उनको ईशु कहा जाता है, और इसलिए मैं ईश नाम का उपयोग कर रहा हूं, लेकिन मैं बोल रहा हूं ईशा मसी के बारे में, आज से 2000 साल पहले जब ईशा इस संसार में पधारे थे, तो पहले जीवन के पहले 30 साल उन्होंने सेवाकारी की तयारी में बिताया, 30 साल की तयारी के बाद ईशा एक दिन निकल पड़े, अप उनकी स्थिति ये थी कि उनकी शिट्षाओं को सुनने के लिए भीड तूट पड़ती थी, और कुछ घटनाओं, उनके शिश्यों ने जो घटनाएं लिखी हैं, उनमें से कुछ घटनाओं को जब हम पड़ते हैं, तब उन घटनाओं में हम देखते हैं कि प्रभु की वान को सुनने के लिए जो लोग पहुचते थे, उसमें सिर्फ पुरिशों की संख्या पांच हजार होती थी, और यदि पुरिशों की संख्या पांच हजार होती थी, तो स्त्रीयों, पुरिशों और बच्चों को मिला कर कितने लोग प्रभु की वानी के लिए सुनने के लिए साड़े तीन साल के अपने सेवा काल में प्रभू ने बहुत सारे अद्बुत शिठ्षाएं दी थी, जिसमें से एक शिठ्षा के बारे में जो प्रभू ने कहानी के रूप में सुनाया था, मैं आज आपको पढ़ कर सुनाना चाहता हूँ, उस कहानी लंबी है, उसमें से जो जो पोर्षन हमको सुन लेना चाहिए, वो मैं पढ़ कर सुनाऊंगा, वैसे ये कहानी हमको मिलती है लूका रिचित सुसमाचार के 22 वे अध्याय में, लेकिन मैं आपको पढ़ कर स्वर्ग का राज्य, उस राजाधी राज के समान है, जिसने अपने पुत्र का विवाह किया, पता नहीं आपने राजाधी राज लोगों के विवाह देखे हैं या नहीं देखे हैं, मैंने तो देखा है, मैं चंबल में रहता था, जहां सिंधिया राजवंश का राज्य है, और सिंधिया राजवंश एक ऐसा राज-े महाराजाओं का परिवार है, जिनोंने हमेशा अपनी प्रजा का बहुत अधिक ख्याल रखा, और इस कारण लेट मादर अव सिंधिया जी के दोनों बच्चों की शादी मैंने देखी, जिसमें से जोति रादित्य सिंधिया जो की एक मेंबर अव पार्लियामेंट है, उनकी शादी बहुत ही विशेश थी, महाराज ने अपनी सारी प्रजा को नियोता दिया था, सारी प्रजा जिसकी संख्या लाखों में हैं, वो किस तरह से आएगी? बड़े बड़े पंडाल, बड़े बड़े ग्राउंड जहां पर लोग जाकर उस शादी को एटन कर सकते थे, इस तरह से एक राजाधी राज ने अपने पुत्र की, पुत्र का विवा किया और इसका आयोजन किया, आज आप पूछेंगे कि शास्त्री सर, बाइबल से आप आप ने इस कथा को चूस किया, इसके पीछे कोई कारण है क्या, जी हाँ, एक विशेश कारण है, आज आप सब जानते हैं कि यहाँ एक प्रीती भोज का आयोजन किया गया है, उस राजाधी राज ने जनता के प्रती, अपने स्नेह को, अपने प्रेम को प्रदर्शित करने के लिए इस प्रीती भोज का आयोजन किया था, और जब हम उसे आगे पढ़ेंगे, तब देखेंगे कि किस तरह से प्रीती भोज में उनने सब को बुलाया था, exactly उसी प्रेम के कारण, आप पूछेंगे कि आज प्रीती भोज हुआ है, खिस कुशी में, आज तो कोई त्यो नहीं है, आज किसी की बर्तडे है कि जी नहीं, किसी की बर्तडे नहीं है, आज कुछ विशेश बात है क्या, जी नहीं, कुछ भी विशेश नहीं है, तो ये भी कुछ भी विशेश नहीं है, तो आज प्रीती भोज का आयोजन क्यों हुआ, इसलिए कि आज से 2000 साल पहले, प योजन किया था, exactly उसी के समान, उस राजादी राज के नियाई हम लोग अपना प्रेम, अपना स्नेह प्रगट करना चाहते हैं और अपन भारती लोगों के लिए आपस में स्नेह और प्रेम को प्रगट करने के लिए जो कई तरीके हैं, उसमें से एक तरीका है, जम के खान पा या चाई पानी की जाए, तो हमने सूचा कि खान पान किया जाए, आपसी प्रेम को प्रगट करेंगे, लेकिन ये हम आपके प्रती जो प्रेम प्रगट कर रहे हैं, उस प्रेम का नमूना प्रभू के वचन में हम देखते हैं, कि राजादी राज ने अपने बेटे की शाद भोज में बुलाए हम जानते हैं कि जब भी कोई भोज होता है तो लोग तो यह मना के चलते हैं कि हमको भी निमंद्रण मिल जाए तो अच्छा होगा लेकिन इस जो घटना को जो प्रभु ने बताया यहां एक विचित्र बात हम देखते हैं क्या देखते हैं अपने दासों को भेजा कि निमंत्रित लोगों को विवाह के बोज में बुलाये परंतु उन्होंने आना ना चाहा कैसी विचित्र बात है संसार के स्रिष्टा राजा धी राज अपने पुत्र के विवाह के लिए लोगों को बुलाया उन्होंने दासों को भेज कर उन्हों लोगों से कहा कि आज आओ समय हो गया है और लोग आने को तयार नहीं है आगे प्रभु के वचन में हम पढ़ते हैं वे लोग उपेक्षा करके चले गए मतलब कंदे उचका के खाना खान पान अरे मेरे पचासों काम पढ़े हैं मैं क्या खाने को आऊंगा यहां देखी लिखा हुआ है कोई खेत को चला गया कोई व्यापार को चला गया ठीक है इतनी बात तो हम मानते हैं अंगे लोगों ने जो बच रहते दासों को पकड़ कर उनका अनादर किया ऐसा कोई करता है क्या आपको भोज के लिए बुलाया राजा दिराज ने बुलाया भोज में ना जाना चाहे ये बात अलग है बिचितर है लेकिन ये बात अलग है लेकिन जो बुलाने के लिए गये था उनका आत्मान किया आगे हम क्या देखते हैं ये एक विशेश बात है जो हम सब को समझनी चाहिए उसकी व्याख्या करने से पहले मैं आगे जो लिखा है वो पढ़कर सुनाना चाहता हूँ महा लिखा है राजा ने क्या किया अपने दासों से कहा राजादी राज ने दासों से कहा विवा का बोच तयार है निमंत्रित लोग योगी नहीं ठरे इसलिए चोरा होँ पर जाओ और जितने लोग तुम्हें मिले उन सब को विवाह में बुला लाओ दासोंने सड़कों पर जाकर क्या बुरे क्या भले जितने मिले सब को इकत्रित किया और विवाह का घर अतिथियों से भर गया मेरे प्रिये दोस्तों इस घटना से मेरे और आपके जीवन का कोई संबंध है क्या जी हाँ बहुत अधिक संबंध है इसी लिए तो ये घटना मैं आपके सामने प्रस्तुत कर रहा हूँ हम मैंसे कई लोगों को ये गलत फेहमी है कि इस संसार के स्रिष्टा बहुती क्रूर कोई व्यक्ती है जो डंडा लेकर बैठा हुआ है कि जो गलती करो उसको दो लठ दे दो नहीं संसार के स्रिष्टा ने मुझे और आपको सजा देने के लिए या हमारे जीवन में हमको परेशान करने के लिए हमारे स्रिष्टी नहीं की है स्रिष्टा ने मेरे और आपकी स्रिष्टी इसलिए की कि मेरे और आपके जीवन में हर तरह का अनुग्रह मिले सृष्टा इस बात को भी जानते थे कि मनश की सृष्टी करने के कुछ सालों के बाद स्तिती ये हो जाएगी कि लोग हर चीज को कंट्रोल करने लगेंगे हर चीज को नियंतरित करने लगेंगे और इस कारण मेरे बच्चों को जो मिलना चाहिए वो नहीं मिलेगा इसका मैं उदाहरण बता दूँ हम सब ने गाउं का जीवन देखा है मेरी भी पैदाईश एक गाउं की है यहां से देड़ सो किलोमीटर दिछिंड में एक गाउं में मेरी पैदाईश हुई थी केरल आपने देखा है हर जगे लह लहाते हुए पेड़ अब तो फलकेवरिट कम हो गए है लेकिन मेरे बच्पेन में हर जगे इस तरह के लगे रहते थे इस तरह की इस तरह का कोई शहर या गाउं होता है तो कोई व्यक्ति गाउं से होकर जाता है और उसको यदि खाने के लिए किसी चीज की इच्छा होती है तो वो किसी से भी मांग सकता है और लोग खुशी-खुशी उसको दे देते हैं मैं अपने चंबल इलाके का बता दूँ वहाँ गन्य की खेती बहुत होती है और इंदुस्तान का सबसे अच्छा शक्र हमारी इलाके का है डवरा का शक्र गन्य जिस सीजन में कटता है उस सीजन में यदि आप गाउं से होकर गुजने तो सेक्डों ट्रक और सेक्डों बैल गाडिया भर भर के गन्ये फैक्टरी में ले जाते हुए दिखते हैं और यदि आप मैंसे किसी ट्रैक्टर को या बैल गाड़ी को रोक कर कहें कि भाईया दो चार गन्ये दे जाओ तो वो कहता है भाई साब आपको जितने गन्या चाहिए ले लीजिए वो गाड़ी रोक कर माकाइदा उसमें से अच्छा गन्या देखकर खैंच खांच के निकाल के आपको देता है मैंने बहुत बार देखा है हम लोग तो सीजन में हमारे चर्च में एक अंकल थे जिनके पास पुरानी खटायरा कार थी कार में हम लोग गाउं में जाया करते थे तो बैलगाडी वाला जब कार वाला आके रुखा है तो उसको गिन्ये देने के बाद जब कार वाला पूछता था कि भहिया कित्ते पैसे हुए तो वो बड़े अरम से पैसा मांग सकता है क्यों कारवाला है तो कम से कम बेलगाड़ी वाले से अमीर है लेकिन आज तक किसी भी गाओं वाले ने पैसा नहीं मांगा अरे वो बोला साहब जी आप कैसी बात करते हैं आपने मुझसे दन्ना मांगा मेरी खेती हुई है मैं आपको कुशी-कुशी दे रहा हूं मुझे पैसे नहीं चाहिए उसी तरह से हमारे इलाके में एक चीज की खेती बहुत होती है मूली मूली जहां खेती होती है वहां मूली लगबग पक जाए तो किसी भी खेत पर चले जाए और ये किसान से कहिए कि भईया जरा मुली खिलाओ तो आप चार जने हैं तो वो कम से कम छे मुली वहां से उकाड कर लाएगा और सरवत तम मुली उकाड कर लाएगा आप धोकर आपके सामने रखेगा बाकाइदा नमक और मिर्च लाके देगा पानी लाकर देगा और जब त्रिप्थ हो जाएं तो वो कहेगा कि भाई साब घर ले जाने के लिए चाहिए क्या और जब आप उससे पैसे के लिए पूछेंगे तो वो कहेगा नहीं देखिए यह उसकी रोजी है याद रखें उसको बेच कर उसका काम चलता है लेकिन गाउं में यह प्रैक्टीस है कि खान पान पर कोई रोक नहीं है आपने मांगा उसने दिया और उसने उदारता से दिया हाँ एक चीज और है हमारे इलाके में चने बहुत लगते हैं तो चने के पौधे जब एकदम से पक के खड़े होते हैं आप जाकर किसी से कहिए कि भाईया कुछ छोले देना तो वो बाकाइदा उखाड़ कर आपके हाथ में रख देगा और कुछ आपको घर ले जाने के लिए भी देगा वो किसान बहुत धनी नहीं होता है हमारे इलाके में तो किसानों की जरासी जमीन होती है उसको बेचकर उसे अपने परिवार का काम देखना होता है लेकिन नहीं वो किसी तरह से रोक टोक नहीं बोलता है हाँ ले जाए भाई साब आपको जितना चाहिए मैं उस संस्कृती की बात कर रहा हूँ ये घटना उस संस्कृती में हुई है जब हर एक को बुलाना हर एक को देना लोगों की आदत थी प्रभु इश्यू ने ये कहानी क्यों सुनाई इसके पीछे एक कारण है प्रभु इस बात को याद दिलाना चाहते थे कि देखो यदि मनश जिसके पास जितनों वो चाहे गन्ना नहीं होता है सीमित अमाउंट होता है जैसे उसके परिवार का खर्च चलना है एक सीमित संख्या में मूली वो खेती करता है छोले खेती करता है लेकिन इसके बावजू यदि कोई व्यक्ति जाकर उससे मांगता है रिक्वेस्ट करता है तो वो उदारता से देता है और अक्सर पैसा लेने को मना कर देता है यदि मनशी इतना उदार है तो संसर के सृष्टा प्रभू जब वो देते हैं तो पूर्न उदारता के साथ देते हैं क्या देते हैं सब कुछ देते हैं लेकिन प्रभु इस बात को जानते थे कि एक समय आएगा जब लोगों के सामने तंगी हो जाएगी, परेशानी हो जाएगी जाकर उससे मांगेंगे तो वो कहगा बहिया कुछ पैसे दे जाओ मुली ले जाओ बजार का पैसा नहीं लेकिन कुछ दे जाओ गन्य ले जाओ लेकिन कुछ पैसा दे जाओ ऐसे भी कुछ लोग होंगे जो कि कहेंगे कि पहले पैसा रखो उसके बाद ले जाओ इस कारण प्रभु ने एक काम और किया मुली ना मिले अपने को कोई फरक नहीं पड़ता गन्य ना मिले कोई फरक नहीं पड़ता लेकिन मनिश को जिस चीज की सबसे ज़्यादा जरूरत है वो प्रभु ने मनिश के लिए मुफ्त कर दिया वो कौन सी चीज है ऐसी कौन सी चीज है जिसके बिना आप चार मिनिट या पांच मिनिट जीवित नहीं रह सकते हवा हवा कोई प्रतिबंद लगा सकता है क्या कि अब हवा हम बंद करने जा रहे हैं हवा को कैसे बंद करेंगे प्रभु ने हवा हर जेगे दी है पानी पानी के उपर भी कोई प्रतिबंद नहीं है आप कहेंगे शास्त्री सर कैसी बात करते हैं with municipality वाले महीना महीना फीस लेड़ें, अरे municipality वाला हर दिन बिजली कर्च करके करोडों रुपह के पंप लगा कर और हजारों करोडों रुपह के बांध बना कर आपको घर तक पानी पहुंच रहा है तो थोड़ा बहुत पैसा तो फिर भी आपके घर में आपको जो चीज मिलती है उसमें सबसे सस्ती चीज कौन सी है पानी है पेट्रोल के लिए जिस तरह से पैसा लेते हैं 75 रुपे लिटर पानी के लिए लेने लगे तो हम सब कि क्या हालत हो जाएगी थोड़ा बहुत पैसा मिंसिपाल्टी वाले लेते है इसलिए कि उनको आपके घर तक पहुँचाने के लिए खर्चा आता है लेकिन मान लीजिए यह आपके घर के पास कोई तलाब है नहर है नदी है तो मिंसिपाल्टी वाले यह कहेगा क्या कि महां जाकर पानी बाल्टी और पानी भरने से पहले मुझसे टोकन ले जाओ नहीं मनिश को जिस चीज की सबसे ज़्यादा जरूरत है हवा पानी और प्रकाश और उसके बाद बरसात यह चीजें प्रभु ने मुफ्त रखी है कोई इसके उपर प्रतिबंद नहीं लगा सकता तो पहली चीज मैं आपको बताना चाहता हूँ प्रभु जो देते हैं उदारता से देते हैं उसके उपर कोई प्रतिबंद नहीं है इसके अलावा एक चीज और है जो बिना प्रतिबंद के बिना खीमत के बिना किसी मनिश के प्रभु हमको देते हैं और वो है मुझे और आपको अपने जीवन में जो मुक्ती चाहिए आप कहेंगे मुक्ती ये क्या चीज है देखिए जिसने भी जो भी संसार में आया है उसके बारे में पवित्र बाइबल में लिखा हुआ है मनिश के लिए एक बार मृत्यू और उसके बाद न्याय होना नियुक्त है कल को जब हम प्रभू के सामने खड़े होंगे प्रभू कहेंगे नाम प्रभू शास्त्री फिलिब अच्छा तुम बड़ा अपने आपको शास्त्री कहते हैं फिरते हो तुमारे जीवन का जरा लेखा दोखा जब लेखा जोखा लेने की बात आएगी तब मैं याद दिलना चाहता हूँ मेरे प्रिय भाई और बहनों हम में से ज़्यादा तर लोगों की बोलती बंद हो जाएगी ऐसा कोई मनिश्य नहीं है जो प्रभू से कह सके प्रभू आपने मुझे साट सतर 80 या 90 साल का जीवन दिया और हे प्रभू मैंने ऐसा जीवन बिताया कि आपको मानना पड़ेगा कि मैं पवित्र हूँ मैं शुद्ध हूँ और मैं आपका बच्चा हूँ कौन कह सकता है मैं नहीं कह सकता आपको ये दिलगे कि आपका जीवन पवित्र है तो जरा सिर्फ इतना काम कर लीजिए मैं अक्सर बोलता हूँ एक चोटा सा एक्स्पेरिमेंट अगले 24 गंटे आपके मन में जो कुछ होकर गुजरता है उसके एक पेपर पर लिख लीजिए उसके बाद आप ले जाकर किसी को दिखाना चाहेंगे क्या कोई नहीं दिखाना मैं तो नहीं दिखाना चाहूंगा क्यों इसलिए कि मनुष के अंदर एक पाप का स्वभाव है उस स्वभाव के कारण हम में से कोई भी शुद्ध नहीं है कोई भी पवित्र नहीं है कोई भी ईश्वर के सामने खड़े होकर ये नहीं कह सकता कि हे प्रभू मैं शुद्ध हूँ या मैं पवित्र हूँ अब सवाल यह है कि हम जो प्रभू की नजर में शुद्ध नहीं है पवित्र नहीं हमारा क्या होगा जब हम इस जीवन को छोड़ कर चले जाएंगे तब हमारा क्या होगा उसके लिए प्रभू ने स्वय में एक रास्ता खूला है और इस रास्ते को खूलने के लिए आज से 2000 साल पहले प्रभू इश्व मन शुरूप धारन करके इस संसार में पधारे थे और प्रभू ने साड़े तीन साल जो शुच्छाएं दी थी इन साड़े तीन सालों में बार बार ये बात याद दिलाई थी कि मेरे बच्चों तुमको कुछ करने की जरूरत नहीं है तुमको एक नया जीवन देने के लिए मैं इस संसार में पधारा हूँ और मैं सूली पर अपना जीवन जो अर्पित करने जा रहा हूँ वो तुमको एक नया जीवन देने के लिए अर्पित करने जा रहा हूँ और जैसा प्रभू ने कहा था exactly वैसा ही साड़े तीन साल के सेवा काल के बाद प्रभू ने अपने आप को अर्पित कर दिया लोगों ने धोखे से प्रभू को सूली पर टांग दिया उनकी हत्या कर दी लेकिन प्रभू ने एक बात कहा था शरीर रूपी इस मंदर को मार डालो लेकिन तीन दिन के बाद मैं पुनर जीवित हो जाओंगा जैसा प्रभू ने कहा था वैसा ही उनको सूली देने के बाद सूली पर उनकी हत्या करने के तीन दिन के बाद प्रभू पुनर जीवित हो गए और चालीस दिन तक हजार उन लोगों को दर्शन दिया प्रभू ने कहा था कि सूली पर का कि कुर्बानी मैं तुम्हारे पापों के लिए देने जा रहा हूँ और उस कुर्बानी को प्रभू ने गहन कर लिया है इसका प्रमान होगा कि मैं पुनर जीवित हो जाओंगा फिर से जीवित हो जाओंगा आज से 2000 साल पहले प्रभू ने अपने जीवन की कुर्बानी इसलिए दी थी कि मुझे और आपको एक नया जीवन दे और मेरे प्रिय भाई और बेहनो आज मैं आपको याद दिलाना चाहता हूँ हम मैंसे हर व्यक्ति उस नय जीवन को पा सकता है जिसके कारण कल को जब प्रभू के सामने आप खड़े होंगे और प्रभू पूछेंगे कि अरे शास्त्री तेरा क्या होगा हिंदी का बहुत प्रसिद वाक्य है तो मैं कहूंगा कि हे प्रभू आज से कुछ साल पहले मैंने प्रभू इश्यू को अपने मुक्ति दाता के रूप में ग्रहन किया था हाँ तब प्रभू कहेंगे तुमने ग्रहन किया था और जब तुमने प्रभू को मुक्ति दाता के रूप में ग्रहन किया था तब मैंने तुमको मुक्ति प्रदान की थी जिसके लिए किसी भी मनिश को कोई कीमत देने की जरूरत नहीं है तुम मुक्ति प्रात्त व्यक्ति हो और इसलिए शाश्वत जीवन है मेरे बेटे तुमारा है तुम मेरे इस तरफ आजाओ हम ये सत्संग जो यहां करते हैं इसके पीछे कई कारण है जिसमें से एक कारण ये है कि हर व्यक्ति को ये बता सके कि आप जीवन में इतना कठोर परिश्रम करते हैं लेकिन आपके भविश्व के लिए प्रभू ने जो किया है जो बलिदान दिया है उस बलिदान को समझ कर प्रभू को मुक्तिदाता के रूप में ग्रहन करें यहां हम जिस भोजन के बारे में देख रहे थे वहां आगे एक घटना होती है वहां देखते हैं जब राजादी राज अतिथियों को देखने के लिए भी तर आए तो वहां एक मनिश्ट को देखा जो विवाह का वस्त्र पहने हुए नहीं था राजादी राज ने उस व्यक्ती से पूचा है मेरे दोस्त विवाह भोज में आये हो लेकिन विवाह के लिए जिस तरह का वस्त्र होना चाहिए उससे पहले बिना तुम अंदर कैसे आ गए वहां लिखा है उसका मूँ बंदो गया इस घटना के पीछे व्यक्ति यदि आपको विवाह के भोज में बुलाता है तो आप नंग धरंग ही चले जाएंगे क्या नहीं फटे कपड़े पहन के जाएंगे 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 नहीं इवन गरीब से गरीब आदमी यदि कपड़े फटे हो तो बाकायदा उसको रफू अगरा करके कलब देके दो के सुखा के कलब देके प्रेस करके जाएगा वह ये तो मनिश्य समाज का कायदा है कि हम यदि किसी विवाव भोज में जाते हैं तो अमीर हो गरीब हो अपने हिसाब से पहनता है लेकिन जो भी पहनता है वो विवाव के लिए उपयूक्त होता है यहां वो आद्मी पहुँच गया शादी में हजारों लोग, दस हजारों लोग राजा दिराज के विवाव में पहुँचे एक अद्मी ऐसी पहुँच गया हम जानते हैं मनिश्य समाज का कुछ काईदा होता है राजा दिराज की इज़त तो करनी है राज कुमार की इज़त तो करनी है लेकिन कम से कम समाज का काईदा है कि सब जगे सब लोग नए वस्तर में आये हैं और हम ऐसी पहुंच गए ऐसा कोई करता है क्या कोई नहीं करता है इस कारण जब राजा दिराज ने पूछा हे मेरे मित्र जब इतनी बड़ी पार्टी में तुम आए हो तो ऐसे कैसे चले आए यहां लिखा है कि उसका मुँ बंदो गया क्यों? उसने जो किया था वो गलत था इसलिए तो उसका मुँ बंदो गया यदि गलत नहीं होता तो वो कम से कम कह सकता था कि महाराज मेरे पास कपड़े नहीं थे इसके अलावा कुछ नहीं था मेरे पास जो सर्वोत्तम है प्रभू मैं उसको पहन के आए लेकिन ऐसा नहीं कह सकता था क्योंकि वो जूट होता वो जान बूच कर उस सभा में बिना तयार हुए गया प्रभू ने का ले जाओ उसको देखे आगे लिखा है उसके हाथ पाओ बांग कर उसे बाहर अंधियरे में डाल डो ऐसा राजा दिराज ने क्यों किया इसलिए कि उस सभा में जाने के लिए उसकी कोई योगिता नहीं थी लेकिन राजा दिराज ने उसको ऐसी जगह पर नियोता दिया जहां जाने कि उसकी कोई योगिता नहीं है क्यों राजा दिराज की दया उस दया का कम से कम उस दया का ख्याल रखते हुए उसे अपना सर्वोत रमवस्त रुपहन कर जाना चाहिए था उसने राजादी राज की दया का धिकार किया मेरे प्रिये भाईयों और बहनों आज हम संसार के स्रिष्टा जब हमको बिलाते हैं कि मेरे बच्चे मेरे बेटे मेरी बेटी मेरे पास आओ मैं तुमको मुक्ति दूँगा उधार दूँगा तब इस नियोते को बार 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 सुनने के बावजूर यदि हम उसका तिरसकार करके इस तरह की सभाव में आते जाते रहते हैं तो प्रभू जब मुझसे पूछेंगे कि है मेरे बेटे मेरी बेटी तू तो उस सभा में जाता था ना जहां वो शास्त्री फिलिप तुमको प्रभू का संदेश सुनाते थे एक से एक भाई लोग खड़े होकर गाना गाते थे सूचना देते थे बच्चे जो तुमसे कितने ही चोटे हैं जो समाज की कुछ बात नहीं समझते उन लोग ने बाकाइदा प्रैक्टिस करके तुमारे सामने इश्वर का संदेश सुनाया और सब कुछ जानते हुए अकलमंद होते हुए बुद्धी होते हुए तुमने मेरा तिरसकार किया प्रीय भाईयों क्या जवाब होगा हमारा मेरा जवाब तो यह हो गहे प्रभू मैं जब पांच साल का था तब ये संदेश मैंने अपने पिताजी से सुना और प्रभू उसी समय वहाँ घुटने टेक कर मैंने प्रभू इश्व को मुक्तिदाता के रूप में ग्रहन किया आज इस सब़ा में ऐसे कई भाई और बहन लोग हैं जो यही बात कह सकते हैं मैं पांच का था, मैं दस का था, फंद्रा का था, बीस का था, थीस का था, चालिस का था, पचास का था या साथ का था मैंने प्रभू को ग्रंण किया और इसलिए यह नय जीवन मुझे मिल चुक संसार के इस रिष्टा आपको बुलाते हैं इस संधिया को बुला रहे हैं मेरे बेटे, मेरी बेटी, मेरे पास आओ मैं तुमको एक नया जीवन दूँगा उस जीवन को पाकर ही इस सभा से आप जाएं आप कहेंगे शास्त्री सर ये तो मैं पहली बार सुनगा कोई बात नहीं पहली बार नहीं आपको पचास बार ये बात सुनाने और समझाने के लिए हम लोग यहां मौजूद है खान पान हो जाए उसके बाद आराम से आकर बैठिये ये बात हम आपको विस्तार से सुनाएंगे मैं उपलब्द हूँ यहां सामने पीछे कई भाई लोग उपलब्द हैं कई बहन लोग उपलब्द हैं बच्चे शायद परिशा के कारण खिसक लिए हैं जो गाह बजा रहे थे इवन उनसे आप पूछेंगे तो ये डीटिल में आपको बताएंगे क्योंकि उन्होंने इस नई जीवन को अपने जीवन में पाया है लेकिन हाँ आज इस हौल को छोड़ कर जाने से पहले इन बातों का यकीन कर ले इन बातों को अच्छी तरह से समझने के लिए और अपने जीवन में द्रड़ निष्चे मुक्ती के द्रड़ निष्चे को पालेने के लिए प्रभू आप सब की मदद करें जै मसीखी